हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक तो मैं चैनल, आज मैं आपके साथ शॉर्ट अन इजी स्मोक्ट आफगार्ण चिकेन की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, सो लेट्स गेट स्टार्टेट, इसके लिए हम पहले एक मीडियम साइज प्यास, हाफ कप धनिया पत्ता, चार हरी मिर्च, और एक टेबल स्पून अधर क्लस्ट का पेस्ट लेके ब्लेंडर में ब्लेंड कर लेंगे, अब हम एक बूल में हाफ कप दही, वान पोट कप फ्रेश क्रीम, हाफ टीस्पून काली मिर्च पावडर, हाफ टीस्पून गरम मसाला पावडर, एक टीस्पून नमक लेके मिक्स कर लेंगे अब इसमें हमारा ग्राइंड किवावा पेस्ट डाल के सब कुछ फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी फिर से वही सेम प्रॉसेस प्रिक दी चिकन पीसेस विट फॉक सो दाट इट बिकमस मोर सॉफ्ट और फ्लेवर्सम अब हमारे 500 ग्राम स्वीट पॉन प्रिक्ट चिकन को बनाया हुआ मिक्स्टर में एक घंदे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे अब सारे चिकन पीसेस को घी में अच्छे से फ्राइ कर लेंगे मैंने बोट साइट टोटल पंद्रा से बीस मिनिट तक फ्राइ करा है अब हमें इसी पैन में मैरिनेट पेस्ट को डालके इसे अच्छे से भून लेना है मैंने इसे पाँच मिनिट तक भूनने के बाद इसमें पंद्रा काजु पेस्ट एक किया है और इसे फिर से तीन मिनिट के लिए कुप कर लिया है अब देख सकते हो मसाले पूरी तरह से भून चुके हैं अब हम इसमें सारे फ्राइट चिकन को एक कर देंगे और इसमें डाल देंगे एक टेब्ल स्पून कसूरी मेथि अब हम गैस का फ्लेम लो करके पैन को कवर करके इसे पाँच मिनिट तक पकाएंगे अब हम गैस को आफ करके एक चार्कुल को अच्छे से गरम करके पैन के अंदर एक कटोरी में उसे डाल के उसके उपर वन फूर टी स्पून घीर डाल देंगे और इमिडियेटली पैन वो कवर करके पाँच मिनिट तक स्मोक को चिकन में एबसर्फ होने के लिए छोड़ देंगे तो दोस्तों ये हो गया रेड़ी हमारा स्मोक टाफगानी चिकन आप इसको रोटी परांथे के साथ प्यार अप कर सकते हो और मुझे मन ही मन धेर सारा प्यार भी भेज सकते हो तील दें सीया So friends, अगर आपको मेरा बनाया हुआ recipes अच्छा लग रहा है या फिर आपको कोई recipes जानना है तो आप मुझे नीचे comment box में वो बता सकते हो और अगर आपको मेरा presentation अच्छा लग रहा है तो please friends do click on the bell button to subscribe my channel Do like and share guys, see you soon